हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं Lasooni Methi. तो यहाँ पे मैं मेथी की बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनाऊँगी, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही ज़्यादा सेहत के लिए हेल्दी भी है। मैंने यहाँ पे मेथी ली है, ये बहुत ही फ्रेश मेथी है। तो मैंने सबसे पहले इसको अच्छे से साफ़ कर लिया और साफ़ पानी से दो से तीन बार धो भी लिया है। अब हम इसको रफली चॉप करेंगे। ये कट करने के बाद लगभग डेढ़ कप मेथी है। सबसे पहले हम इसे कट करके साइड में ले लेंगे। ये सब्ज़ी अगर इस तरीके से बनाएंगे तो इसका जो मेथी का कड़वापन होता है वो इसमें ज़्यादा समझ में भी नहीं आएगा और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब हम यहाँ पे मिक्सर ग्राइंडर का जार लिया है। अब यहाँ पे मैंने लगभग एक बड़ा चम्मच मूंगफली, रोस्टेड मूंगफली और डाला है। इसी के साथ में दो बड़े चम्मच तिल, रोस्टेड तिल का सफ़ेद तिल इस्तेमाल किया है। और इसी के साथ में हमने एक बड़ा चम्मच फुटाने यानी कि रोस्टेड चना दाल लिया है। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। अब दूसरी तरफ हम गैस को ऑन करेंगे और गैस के ऊपर एक बर्तन गरम करने के लिए रख देंगे। इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होने के बाद में हम इसमें डालेंगे पाँच से छः लहसुन। लहसुन की कलियां डालेंगे इसमें। यहाँ पे लहसुन को कट नहीं किया है मैंने, और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे और इसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई मेथी और मेथी को हम थोड़ी देर ऐसे चलाते हुए भून लेंगे। यहाँ पे बस मेथी को हल्का सा फ्राई कर लेना है। लगभग दो से तीन मिनट लगेगा और हमारी मेथी जो है वो फ्राई हो जाएगी। यहाँ पे गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम टू हाई रखा है मैंने। मेथी हमारी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे और वापस से हम इसी बर्तन को गरम करने के लिए रख देंगे। अब हम इसमें डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच तेल। तेल को गरम होने देंगे। तेल हमारा गरम हो चुका है और तेल गरम होने के बाद में हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा। इसी के साथ में हम डालेंगे एक लाल सूखी मिर्च जिसको मैंने हाथ से तोड़ के डाला है। और इसी के साथ में हम डालेंगे लगभग बारह से पंद्रह लहसुन की कलियां जिसको मैंने कि बारीक कट कर लिया था। हम लहसुनी मेथी बनाने जा रहे हैं, इसीलिए इसमें लहसुन का क्वांटिटी ज़्यादा ही रखना है और लहसुन का फ्लेवर इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो अब हम यहाँ पे लहसुन को हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेंगे।
लहसुन हमारा हल्का सा भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ प्याज, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। इसे हम डालेंगे और इसे हम चलाते हुए भून लेंगे। इसे हमें हल्का सा सुनहरा होने तक प्याज को भी भून लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, प्याज का कलर चेंज होने लगा है। लगभग एक तीन से चार मिनट लग जाएगा और प्याज भी हमारे अच्छे से ब्राउन हो जाएँगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, प्याज हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ टमाटर। तो यहाँ पे लाल टमाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ, इसे हमने बारीक चॉप कर लिया है। टमाटर को भी हम प्याज के साथ में अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम रखा है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। मैं यहाँ पे आधा छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। इसी के साथ में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच से कम हल्दी पाउडर डालेंगे। यहाँ पे एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। और अब हम प्याज को मसालों के साथ में अच्छी तरीके से भूनेंगे। यहाँ पे इसे कंटिन्यू चलाते हुए ही हम भुनेंगे, नहीं तो मसाले जो हैं वो नीचे से चिपक सकते हैं और जल सकते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ी देर इसे भुनेंगे। टमाटर पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाएँगे, तब तक हम इसको भुनेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर जो है अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे तिल और मूंगफली का पेस्ट जो हमने बनाया था, वो हम इसमें डालेंगे। अब हम इसे भी मसालों के साथ में अच्छी तरीके से भुनेंगे। यहाँ पे इसे कंटिन्यू चलाते रहना है और यहाँ पे हम इसको थोड़ी देर भून लेंगे। हमें यहाँ पे इसे अच्छी तरीके से भुनना है। जब तक साइड से तेल ना छोड़ने लगे, तब तक हम इसको चलाते हुए भुनेंगे। मसालों को हम अच्छी तरीके से भुनेंगे तभी सब्ज़ी में टेस्ट अच्छा आएगा, नहीं तो मसाले कच्चे कच्चे से लगेंगे और हमारी सब्ज़ी में टेस्ट भी बढ़िया नहीं आएगा। मसाले हमारे ऑलमोस्ट भुन चुके हैं और ये मसालों में साइड से तेल भी निकल रहा है। अब हम यहाँ पे डालेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच गरम मसाला इस्तेमाल किया है। इसे भी हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब हम जो मेथी हमने फ्राई करके रखा था, उसे हम इसमें ऐड करेंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसे भी हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। वैसे तो हमने मसालों को अच्छी तरीके से भून लिया था तो इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस हम एक से दो मिनट इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और भून लेंगे।
यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है आपको। और यहाँ पे हमारी लहसुनी मेथी बनके तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम हम बंद करेंगे और ये हमारी लहसुनी मेथी बनके तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे सर्विंग प्लेट में निकालूंगी। इसे आप रोटी के साथ या चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।